नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म कंपटीशन कमेटी पर एक बार फिर से स्वागत है। आज के यदि मैं सेशन की बात करूं तो आज हम लोग यहां पर order and ranking का पार्ट फोर डिस्कस करने वाले हैं, यानी कि इससे पहले हम लोगों ने order and ranking के तीन पार्ट्स को कवर अप किया। इन तीन पार्ट्स की यदि मैं बात करूं तो यहाँ पर हम लोगों ने order and ranking पर बेस्ड छह अलग अलग कॉन्सेप्ट्स की चर्चा करी और साथ ही साथ इन कॉन्सेप्ट्स पर बेस्ड हम लोगों ने क्वेश्चंस का अभ्यास भी किया। यदि मैं बात करूं आज के सेशन की, तो आज के सेशन में क्या कुछ खास रहने वाला है, तो आप अपनी स्क्रीन पर एक प्रश्न देख पा रहे होंगे। तो मैं चाहूंगा कि आप सभी विद्यार्थी इस प्रश्न को क्या करें, पहले बनाएं और इस प्रश्न की चर्चा अगर हम बात करें तो सेशन के बीच में करेंगे। यानी कि इस प्रश्न की अगर हम बात करें तो आपके ये किसी भी पढ़े हुए अभी तक के छह कॉन्सेप्ट्स में से नहीं आता है। यानी कि आज के यदि हम सेशन की बात करें तो ये मुख्यतः आधारित होने वाला है आपके एग्जाम में पूछे गए प्रश्नों पर, जो कि आपके मिसलिनियस कॉन्सेप्ट्स पर बेस्ड होते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, सिटिंग अरेंजमेंट पर बेस्ड बेसिक कॉन्सेप्ट्स को भी डेवलप करते हुए चलेंगे। तो बेसिकली ये जो क्वेश्चन होते हैं ये आपके इन्हीं कॉन्सेप्ट्स पर आधारित होते हैं, जहाँ से आपका जो सिटिंग अरेंजमेंट है वो और पुख्ता और मजबूत होता हुआ दिखाई देगा। तो अगर हम बात करें यहाँ पर एग्जाम में पूछे गए प्रश्नों की भी चर्चा करेंगे, साथ ही साथ ऐसा नहीं है कि सारे के सारे प्रश्न, जो प्रश्न है वो आपके मिसलिनियस कॉन्सेप्ट्स पर ही बेस्ड होने वाले हैं। यानी कि यहाँ पर हम आपकी स्पीड बूस्टअप की भी चर्चा करेंगे, जो अभी तक हम लोगों ने कॉन्सेप्ट्स पढ़े हैं उन पर आधारित प्रश्नों को भी without using pen and paper कैसे हल करना है, इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। साथ ही साथ यहाँ पर आप अपने एग्जाम में पूछे गए प्रश्नों को देख करके ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपके जो एग्जाम है वहाँ पर प्रश्नों का स्तर आपको क्या देखने को मिलता है। यानी कि जिस स्तर के प्रश्नों को आप एक्सपेक्ट करते हैं, प्रश्नों का स्तर उससे कहीं ज़्यादा ऊपर उठ चुका है, उससे कहीं ज़्यादा आपको ऊपर के लेवल के क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो यदि आपने तैयारी नहीं करी, और मैंने जैसा कि कहा रीजनिंग आपका क्या होता है कि स्कोरिंग सब्जेक्ट होता है, और मैं नहीं चाहता कि यहाँ पर आप एक सिंगल क्वेश्चन को भी गलत करें, एक सिंगल मार्क्स भी आप यहाँ पर गंवाएं, क्योंकि यहाँ पर अगर आप मार्क्स गंवाते हैं तो आप काफ़ी स्टूडेंट से, यानी कि हज़ारों स्टूडेंट से क्या हो जाते हैं, पीछे हो जाते हैं, और वही आप प्रश्न को अटेम्प्ट करके हज़ारों स्टूडेंट से क्या हो जाते हैं, आगे हो जाते हैं। क्योंकि ये कुछ ऐसे प्रश्न होते हैं, कुछ ऐसे बाउंसर्स दिए जाते हैं आपको बीच बीच में, जहां पर आप अटकते हैं, और इन बाउंसर्स को कैसे खेलना है, कितनी बेहतर तरीके से हमें क्या करना है, इसको छक्के में तब्दील करना है, इसके बारे में हम लोग यहाँ पर चर्चा करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन और जानते हैं यहाँ पर कि किस प्रकार के प्रश्न और प्रश्नों का जो स्तर आपको देखने को मिल रहा है वर्तमान परीक्षाओं में, वो क्या होने वाला है। तो अगर हम बात करें यहाँ पर प्रश्न की, तो पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, SSC MTS 2020 परीक्षा का नाम भी आप देख सकते हैं और यहाँ से अंदाजा लगा सकते हैं कि यदि MTS की परीक्षा में इस तरीके के प्रश्न आ सकते हैं तो अगर हम बात करें CGL, CHSL, तो वहां पर प्रश्नों का स्तर हमें क्या देखने को मिल सकता है। फिलहाल हम यहाँ पर सॉल्व करेंगे फटाफट से क्वेश्चन। क्वेश्चन की यदि हम बात करें तो बोला है 19 person are standing in a queue, यानी कि एक पंक्ति में अगर हम बात करें तो व्यक्तियों की संख्या कितनी दी गई है, 19। आगे की अगर हम बात करें तो बोला है Manish is seventh from the back, यानी कि मनीष की अगर हम बात करें तो पीछे से कितना है, सातवें स्थान पर है। यानी कि अगर हम बात करें मनीष के पहले जब हम राइट हैंड से आएंगे तो मनीष के पहले हमें व्यक्तियों की संख्या देखने को मिलेगी कितनी, छह। आगे की यदि मैं बात करूं तो यहाँ पर बोला है Rinku is exactly in the middle of Manish and Seema, यानी कि अगर हम रिंकू की बात करें तो ये मनीष और सीमा के एग्जैक्टली मिड में है, यानी कि यहाँ पर मनीष हो सकता है, यहाँ पर रिंकू और यहाँ पर सीमा, और इसी प्रकार इसका दूसरा पॉसिबिलिटी भी आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। क्लियर। आगे की यदि मैं बात करूं तो बोला है Seema and Rinku have three persons between them, यानी कि सीमा और रिंकू की अगर हम बात करें तो दोनों ही केसेस के हिसाब से यहाँ पर इनके बीच में कितने व्यक्ति हैं, तीन व्यक्ति हैं। और अगर हम बात करें रिंकू और मनीष की तो रिंकू और मनीष के बीच में भी डेफिनेटली कितने व्यक्ति होंगे, तीन व्यक्ति होंगे। जैसा कि आपको बोला गया है कि जो यहाँ पर रिंकू है वो सीमा और मनीष के एग्जैक्टली बीच में स्थित है। ठीक है, अब आगे की अगर हम बात करें तो ये स्ट्रक्चर हमारे पास है, यानी कि अगर हम मनीष के दाहिनी ओर सीमा का स्ट्रक्चर बनाना चाहें, यानी कि मनीष के दाहिनी ओर अगर हम सीमा का स्ट्रक्चर बनाना चाहें तो हमें कितने व्यक्ति चाहिए होंगे, तीन, एक चार, तीन सात और एक आठ, आठ व्यक्ति चाहिए होंगे। जबकि यहाँ पर मनीष के दाईं ओर व्यक्तियों की संख्या मात्र कितनी है, छह है। It means अगर हम बात करें ये वाला स्ट्रक्चर यहाँ पर बनाया नहीं जा सकता। इसके बाद अगर मैं बात करूं इस वाले स्ट्रक्चर की तो इस स्ट्रक्चर को यहाँ पर हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं। व्यक्तियों की कुल संख्या थी उन्नीस, यानी कि अगर हम बात करें मनीष के बाईं ओर कितने व्यक्ति होंगे तो मनीष के बाईं ओर व्यक्तियों की संख्या हो जाएगी बारह, जिनमें से अगर हम बात करें तो तीन व्यक्ति ये हो गए, फिर आपको देखने को कौन मिलेगा, रिंकू, और तीन व्यक्ति ये हो गए, फिर आपको देखने को मिलेगा कौन, सीमा। अब यहाँ पर कुल व्यक्ति थे बारह, तो तीन एक चार, तीन सात एक आठ, यानी व्यक्ति कितने बच जाएंगे, चार। बात करें यदि हम पूछे गए प्रश्न की तो पूछा जा रहा है what is the position of Seema from the front, यानी कि सीमा की अगर हम स्थिति की बात करें तो बाएं छोर से कितना होगा, और फ्रंट और अगर हम बात करें बैक, टॉप और बॉटम, इनके बारे में हम पहले से ही चर्चा कर चुके हैं कि कैसे हम लेफ्ट टू राइट में इसको कन्वर्ट करके आसानी से प्रश्न को हल कर सकते हैं। तो अगर हम सीमा की पोजीशन की बात करें तो सीमा की पोजीशन यहाँ पर चार व्यक्तियों के बाद आपको देखने को मिल रही है, यानी कि बाएं छोर से अगर हम सीमा की पोजीशन की बात करें तो कितनी हो जाएगी, पांचवी, यानी कि ऑप्शन नंबर ए बनेगा आपका राइट आंसर पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। चलिए मूव करते हैं फटाफट से नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो अगेन आपके MTS की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है, और आज के सेशन में मोस्टली जो क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे वो आपके MTS की परीक्षा पर आधारित प्रश्न देखने को मिल रहे हैं। क्लियर। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पर पूछे गए प्रश्न की तो बोला जा रहा है thirty six person are sitting in a row, यानी कि एक पंक्ति में अगर हम व्यक्तियों की संख्या की बात करें तो कितने दिए गए हैं, छत्तीस, थर्टी सिक्स। आगे की यदि मैं बात करूं तो बोला जा रहा है Jatin is exactly in the middle of Harish and Shovan, यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पर जतिन की तो ये किसके किसके बीच में, हरीश और सोवन के बीच में है, ठीक है। After Harish and Sohan interchange their position, Harish becomes tenth from the left, यानी कि जब ये इंटरचेंज करते हैं तो हरीश की जो पोजीशन है वो कितनी हो जाती है, दसवीं हो जाती है, कहाँ से, बाएं छोर से। और आगे की यदि मैं बात करूं तो यहाँ पर बोला जा रहा है Sohan becomes thirteenth from the right, और इसकी पोजीशन हो जाती है तेरहवीं कहाँ से, राइट से। इट मीन्स पहले यहाँ पर हरीश रहा होगा, पहले यहाँ पर कौन रहा होगा, सोवन, ठीक है। अब अगर हम बात करें यहाँ पर प्रश्न की तो पूछा है what is the Jatin position from the right hand, यानी कि जतिन की स्थिति हमें बतानी है कहाँ से, दाएं छोर से। अब समझिए प्रश्न की यदि मैं बात करूं और प्रश्न को आप अगर गौर से देखेंगे तो आप पाएंगे कि आपका कॉन्सेप्ट टू पर आधारित प्रश्न है। कैसे कॉन्सेप्ट टू पर आधारित प्रश्न है, यानी कि व्यक्तियों की कुल संख्या की अगर हम बात करें तो छत्तीस, और हमने कहा सोवन का जो प्रीवियस पोजीशन था वो राइट हैंड से कितना था, थर्टीन। प्रीवियस पोजीशन यहाँ पर ये सोवन का ना होकर के किसका था, हरीश का। हरीश का जो प्रीवियस पोजीशन राइट हैंड से था, क्योंकि ये पोजीशन आपको जो देखने को मिल रही है इंटरचेंज, यानी कि आपस में स्थानांतरण करने के बाद ही आपको पोजीशन देखने को मिल रही है। यानी कि अगर हम बात करें हरीश की प्रीवियस पोजीशन की तो यहाँ पर दिया गया कितनी, तेरह दाहिने छोर से। और इसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पर सोवन की जो प्रीवियस पोजीशन दी गई थी बाएं छोर से वो कितनी थी, दसवीं थी। और कुल व्यक्तियों की संख्या है कितनी, छत्तीस। अब जब कुल व्यक्तियों की संख्या यहाँ पर छत्तीस है, तेरह इधर से निकाल लिए, दस इधर से निकाल लिए, तेईस हमने निकाल लिए, तो बीच में बचेंगे कितने, तेरह। इट मीन्स यहाँ पर अगर हम बात करें तो छह इधर हो जाएंगे, छह इधर हो जाएंगे, और एग्जैक्टली बीच में आपको देखने को मिलेगा कौन, जतिन। अब प्रश्न की अगर हम बात करें तो इन्होंने क्या कर लिया, पोजीशन इंटरचेंज कर लिया, यानी कि यहाँ पर आ गए आपके हरीश और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कौन, सोवन। क्लियर। प्रश्न की अगर हम बात करें तो पूछा है what is Jatin position from the right end, तो राइट एंड से अगर हम देखेंगे तो तेरह के बाद छह व्यक्ति उन्नीस, फिर नंबर आएगा जतिन का, यानी कि कितना हो जाएगा बीस, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। आसानी के साथ आप प्रश्नों को बना सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर हम चर्चा करेंगे अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले दिन मैं प्रश्न की बात करूं तो ओरली हम इस प्रश्न को सॉल्व करेंगे। Supriya ranks nineteen from the top and seventeen from the bottom, how many total number of persons are there in the row, यानी कि एक ही स्थिति की अगर हम बात करें तो हमें टॉप से भी दी गई है और बॉटम से भी, भी दी गई है, तो हमें क्या करना होगा, दोनों स्थितियों को जोड़ करके एक घटाना होगा। क्यों? क्योंकि एक ही व्यक्ति की काउंटिंग यहाँ पर दो बार आपको देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें उन्नीस प्लस सत्रह की तो देखने को मिलेगा छत्तीस और माइनस एक कर दोगे तो आंसर हो जाएगा पैंतीस, यानी कि थर्टी फाइव। और मुझे नहीं लगता कि इसमें किसी भी स्टूडेंट को कोई डाउट होना चाहिए, और फिर भी यदि डाउट है तो आप सबसे पहले जाकर के लेक्चर नंबर वन देखेंगे जो कि आपका आधारित किस पर था, order and ranking. Order and ranking का पार्ट वन आप जरूर देखिए, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पर अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न भी आपकी परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। यहाँ पर बोला जा रहा है among seven friends A B C D E and F, E F and G, B is taller than only four friends, यानी कि बी की अगर हम बात करें तो बी केवल और केवल चार दोस्तों से क्या है, लंबा है। और कुल व्यक्तियों की संख्या कितनी है, सात, यानी कि बी पांचवा व्यक्ति हो जाएगा, तो बी के ऊपर देखने को मिलेंगे आपको दो व्यक्ति जो कि क्या होंगे, बी से अधिक लंबे होंगे या बी से टॉलर होंगे। क्लियर। आगे की यदि मैं बात करूं तो बोला है C is taller than D, यानी कि सी की अगर हम बात करें तो सी क्या है, डी से लंबा है। आगे की यदि मैं बात करूं तो बोला है A is taller than F, A क्या है, एफ से लंबा है, A is taller than F, A F से लंबा है। ई केवल एक व्यक्ति जी से लंबा है, ई केवल आपका एक व्यक्ति जी से लंबा है, तो ई यहाँ हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा आपका जी। आगे की यदि मैं बात करूं जिसकी लंबाई इन सब मित्रों में सबसे कम है, ठीक है, यानी कि अगर हम बात करें जी जिसकी लंबाई क्या है इन सब मित्रों में सबसे कम है, और यहाँ पर सात व्यक्तियों का अरेंजमेंट आपको देखने को मिल रहा है। आगे की यदि हम बात करें बी ए से लंबा है, बी क्या है, ए से लंबा है, तो बी अगर ए अगर कहाँ जाएगा, बी के नीचे आ जाएगा, और ए के नीचे हमें किसको बिठाना है, एफ को बिठाना है, तो यहाँ पर हम बैठाएंगे एफ को। और बचे अपने पास सी और डी, और पोजीशन बची दो, यानी कि सी क्या है, डी से लंबा है, तो सी टॉप पे हो जाएगा और डी आपका हो जाएगा सी के जस्ट नीचे और बी के जस्ट ऊपर। अगर हम बात करें प्रश्न की तो बोला इन सब में सबसे लंबा कौन है, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर सी। करना क्या था आपको, दी गई स्थिति के अनुसार केवल और केवल स्ट्रक्चर ड्रॉ कर लेना था। जो स्ट्रक्चर डायरेक्ट नहीं बन रहा उसको हम क्या करेंगे, सेपरेट बनाएंगे और बाद में फाइनल स्ट्रक्चर के साथ हम उसको मर्ज कर देंगे। क्लियर। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगले दिन मैं प्रश्न की बात करूं तो अगेन इसको हम लोग ओरली बनाएंगे, यानी कि यहाँ पर पेन और पेपर आपको यूज नहीं करना है। बात करें अगर हम प्रश्न की तो बोला जा रहा है in a row of 17 persons the position of P is 11 from the left, then find P's position from the right end. कुल व्यक्तियों की संख्या 17 है, लेफ्ट एंड से गए तो 11 व्यक्तियों को ले लिए, इसके बाद बचे कितने व्यक्ति, 6 व्यक्ति। जब दूसरे एंड से हम गिनती करेंगे तो पहले 6 व्यक्तियों को गिनेंगे, उसके बाद नंबर आएगा किसका, पी का, यानी कि आंसर हो जाएगा यहाँ पर 7। क्लियर। यानी कि अगर हम बात करें कॉन्सेप्ट 1 पर बेस्ड दूसरे टाइप के क्वेश्चन पर ही आधारित आपको प्रश्न देखने को मिल रहा है। बात करेंगे अगले प्रश्न की। In the morning prayer of a school Chanchal was 8th from the front, यानी कि अगर हम बात करें चंचल की तो चंचल की जो स्थिति है, पोजीशन है, वो फ्रंट से कितनी है, 8th है, तो फ्रंट को हम यहाँ पर लेफ्ट कंसीडर करके चलेंगे। लेफ्ट से कितनी है, 8th है, किसकी पोजीशन, चंचल की। आगे की यदि मैं बात करूं while Prince was 11th from the back, जबकि हम प्रिंस की बात करें तो बैक एंड से कितना है, 11वां है। अब ये ओवरलैपिंग का केस हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। कैसे डिसाइड करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं if they swap their position Chanchal becomes twenty second from the left, यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पर दूसरे व्यक्ति प्रिंस की तो प्रिंस कहाँ बैठा होगा, definitely towards right of Chanchal, यानी कि चंचल के दाहिनी ओर कहीं पर बैठा होगा कौन, प्रिंस, क्योंकि जब ये अपना स्थान बदलते हैं तो जो चंचल की पोजीशन है वो कितनी हो जाती है, 22 हो जाती है, किधर से हो जाती है, बाएं छोर से हो जाती है। Clear. What is the number of students in the row. आपसे यहाँ पर पंक्ति में विद्यार्थियों की कुल संख्या पूछी गई है। कैसे निकाल सकते थे, मैंने आपको बताया था ओरली बनाना है। कैसे बनाना है ओरली? स्ट्रक्चर नहीं भी बनाते तो बना सकते थे। कैसे? सेकंड पर्सन की previous position plus first person की न्यू पोजीशन। फर्स्ट पर्सन की न्यू पोजीशन हो गई 22 और सेकंड पर्सन की प्रीवियस पोजीशन आपको देखने को मिल रही है यहाँ पर कितनी, प्रिंस की पोजीशन 11 देखने को मिली। तो 22 और 11 कितना हो गया, 33, यानी कि एक ही पर्टिकुलर पोजीशन पर आपको राइट और लेफ्ट दोनों एंड से यहाँ पर पोजीशन देखने को मिल रही है। और जब एक ही अगर हम बात करें स्थिति की, एक ही स्थान की पोजीशन हमें दोनों छोर से पता हो तो हम कुल व्यक्तियों की संख्या निकाल सकते हैं। कैसे? 22 मिल गया लेफ्ट हैंड से और 11 मिल गया राइट हैंड से, यानी कि कुल व्यक्तियों की संख्या की अगर हम बात करें तो 22 प्लस 11 हो गया 33, माइनस एक करोगे तो हो जाएगा 32। यहीं पर यदि आपसे पूछा होता प्रिंस की न्यू पोजीशन कहाँ से, राइट हैंड से, तो ये हो जा रहा है 8 से 22, 14 का इंक्रीमेंट, तो यहाँ पर भी 14 का इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा, यानी कि आंसर क्या हो जाता है 25। ठीक है, एक और प्रश्न यहाँ पर जो आपका बनता है दोनों के बीच में बैठे व्यक्तियों की संख्या, तो मैंने कहा इसकी प्रीवियस पोजीशन प्लस इसकी न्यू पोजीशन, यानी कि लेफ्ट हैंड से ही हमें दोनों पोजीशंस पता है, तो दोनों का डिफरेंस माइनस वन, दोनों का डिफरेंस कितने का है, 14 का है, माइनस एक कर दोगे तो आंसर क्या मिल जाएगा, 13। बात करेंगे अगले प्रश्न की। In a row of 41 persons, position of X is 25th from the right end of the row, then find X position from the left end. यानी कि अगर हम बात करें कॉन्सेप्ट 1 पर बेस्ड दूसरे प्रकार के प्रश्न पर आधारित आपको ये प्रश्न देखने को मिल रहा है। प्रश्न की यदि हम बात करें तो कुल व्यक्तियों की संख्या कितनी है, 41 है, और एक्स की पोजीशन एक एंड से आपको यानी कि राइट एंड से देखने को मिल रहा है 25, तो इसके बाद बचे व्यक्तियों की संख्या की अगर हम बात करेंगे तो कितने बचेंगे, 16। और जब हम दूसरे एंड से गिनती करने आएंगे तो पहले 16 व्यक्तियों को गिनेंगे, उसके बाद हमें मिलेगा कौन, ए, यानी कि ए की पोजीशन हो जाएगी कितनी, 17।